बिना मारे घर से चूहों को कैसे भगाएँ? चलिए आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लाई हूँ जो आप चूहों को मिनटों में घर से भगाएँगे और दोबारा आपके घर की तरफ़ वो मुड़ेंगे भी नहीं। बहुत ही आसान और घरेलू नुस्खा है जो आप अपने घर में आसानी से कर कर सकते हैं और चूहों से छुटकारा पा सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम लेंगे गेहूँ का आटा, चाहे आप मैदा भी ले सकते हैं या बेसन भी ले, ले सकते हैं। और इसमें जो हम चीज़ डालेंगे वो डालेंगे इसमें चीनी। चीनी जो होती है आटे और चीनी के मिलाव से, इसकी खुशबू से जब ये मीठा हो मीठा हो जाएगा तो चूहे भागकर इसकी तरफ़ आएँगे। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से मिलाएँगे और इसका आटा गूँथेंगे। हम चूहों को मारने की दवाइयों से चूहे मर तो जाते हैं, लेकिन वे ऐसी जगह जाके मरते हैं जहाँ हमें पता भी नहीं चलता है मरे कहाँ हैं। हमें जब पता चलता है जब हमें अपने घर में से बदबू आती है या स्मेल आती है। उससे अच्छा है कि हम चूहों को भगा दें, वे वापस हमारे घर की तरफ़ आए ही ना। चलिए हमारा आटा गूंद गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम छोटी-छोटी गोलियाँ बनाएँगे। इसकी जितनी आपको ज़रूरत है उसी हिसाब से अपनी गोलियाँ बनाएँ। ये देखिए मेरी ये पांच गोलियाँ बनी हैं। इसकी चाहे छः भी बना सकते हैं, सात भी बना सकते हैं। ये है फिटकड़ी, ये बहुत ही बढ़िया फ़ायदेमंद फिटकड़ी है। इसको इससे क्या होता है, इसका जो जायका होता है बहुत ही अजीब सा होता है, जिसे खाने से चूहे ऐसे भागेंगे दुम दबा के कि हमारे घर की तरफ दोबारा रुख नहीं करेंगे। अब क्या करेंगे, इस आटे में थोड़ी सी फिटकरी डाल के अब हम इसको इसकी गोली बनाएंगे और इसी तरह से सारी आटे की गोलियों में हम फिटकरी डालेंगे। इससे क्या होगा, जब चूहे आटे की गोलियों को मीठे मीठे की की वजह से खाएंगे उससे उनको स्वाद आएगा। और जो ये फिटकड़ी है इसके बाद जब ये उनके मुंह में जाएगी तो इससे उनको बेचैनी होएगी और वे क्या करेंगे, घर से भागते हुए
भागते हुए बाहर जाएंगे और घर की तरफ मुड़ेंगे भी नहीं। बहुत ही आसान और घरेलू नुस्खा है ये, और ये हर घर में आराम से फिटकड़ी मिल जाएगी, कोई महंगी चीज़ नहीं है। चलिए अब ये सारी गोलियां बना दी हैं, ये देखिए इसी तरह से। अब हम क्या करेंगे, इनमें लगाएंगे आटा। आटा लगा के, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसी तरह से सारे गोलियों में आटा लगाएंगे। बहुत ही आसान घरेलू नुस्खा है ये, आप आसानी से इसे कर सकते हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें घर में आराम से मिल जाती हैं।
और चूहों से अपना छुटकारा पाइए। इन, इसको एक बार करके देखिए, आपके घर में दोबारा चूहे आएँगे भी नहीं। अब हम इन्हें ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पर ज़्यादातर चूहे मिलेंगे, जैसे सिलेंडर के नीचे हुआ, आटे का, आटे के पास हुआ, किचन में, इस ऐसी जगह रखिए। सोफ़े के पास हुआ, ड्राइंग रूम में हुआ, अलमारी के नीचे हुआ, बहुत ऐसी जगह है जहाँ पर चूहे हमें पता भी नहीं चलता कहाँ छुपे रहते हैं। ये अलमारी के नीचे के पास और ये है गैस के पास, गैस के नीचे। ज़्यादातर गैस के नीचे भी चूहे रात के टाइम आएँगे। अक्सर रात के टाइम ही चूहे आते हैं, इसलिए ये काम रात को ही करना।